आज हम आप लोगों के साथ chicken ki recipe शेयर करने जा रहे हैं। तो यहाँ सबसे पहले हम कुकर गर्म करेंगे, उसमें सरसों ऑयल डालेंगे। इसके बाद थोड़ी सी जीरा चटकने देंगे तो इसके बाद हरी मिर्च डालेंगे, इसको भी थोड़ी देर चटकने देंगे। इसके बाद साबुत लहसुन की कली डालेंगे, उसको भी थोड़ी देर चटकने देंगे। सभी को अच्छे तरीके से धीमी आंच पे भुनते रहेंगे। इसके बाद प्याज डालेंगे और इसको भी धीमी आंच पे भुनेंगे। प्याज गलने के लिए हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए भुनेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से हमारे प्याज धीरे धीरे गलने लग गए हैं। तो अब हम इसमें चिकन डालेंगे जो हमने धो के रखी थी। तो हम यहाँ चिकन भी साथ साथ प्याज के साथ साथ ही फ्राई करेंगे, भुनेंगे। तो कुछ इस तरीके से भुन रहा है हमारा चिकन। तो देखिए हमारी चिकन धीरे धीरे भुन चुकी है। अब हम इसमें एक कटा हुआ टमाटर साथ के साथ डालेंगे। इसको भी धीमी आंच पे ही भूनते जाएँगे। इसके बाद एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच चिकन मसाला डाल के थोड़ा सा धनिया का पत्ता कटा हुआ डाल देंगे और साथ ही साथ सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए धीमी आंच पे पकाना है। तो पहले सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए हम भून लिए हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारी चिकन का मसाला धीरे धीरे भून रहा है। अब सभी को अच्छी तरीके से फेंट लेंगे। इसके बाद थोड़ा सा पानी डाल के अच्छी तरीके से मसालों को भुनने देंगे। तो यहाँ हमारे मसाले धीरे धीरे देखिए भुन रहे हैं। तो कुछ इस तरीके से जब कुकर में हमारे मसाले अच्छे तरीके से चिकन के साथ भुनने लग जाएंगे तो हम इसमें पानी डाल देंगे ग्रेवी के लिए और सीटी लगा देंगे तीन या चार। इसके बाद कुछ इस तरीके से हम हमारी चिकन बनके रेडी हो चुकी है। तो सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं और कुछ इस तरीके से हमारी चिकन बनके रेडी हो चुकी है। तो ये देखिए मैं आपको ऊपर से दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से हमारी चिकन बनके रेडी है। अब हम सभी को मिक्स कर लिया, अब एक कटोरी में निकाल लेंगे। इसके बाद चावल के साथ सर्व कर लेंगे।